सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो टेट यानी कि यूपी टेट 2019 से रिलेटेड हमारी एक न्यूज़ निकल कर आई है कि परीक्षा केंद्र में स्मार्टफोन नहीं ले जा सकेंगे गुरुजी। बात करते हैं न्यूज़ के अंतर्गत क्या है खास, तो न्यूज़ हमारी प्रयागराज से है। न्यूज़ के अंतर्गत बात करें तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि यूपी टीईटी 2019 के दौरान परीक्षा केंद्र में शिक्षक भी जो है वो स्मार्टफोन लेकर नहीं जा सकेंगे। परीक्षा को शुचितापूर्वक संपन्न कराने के लिए कई बड़े बदलाव करने पर जो है वो विचार चल रहा है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय एलनगंज जल्द सरकार को इस संबंध में प्रस्ताव भेजने जा रहा है, जिससे कि आप कह सकते हैं और जो है वो सख्ती हो सके और नकल पर जो है वो रोक लगाई जा सके। इस साल की जो परीक्षा है वो अक्टूबर में जो है वो संभावित है। ये हम ऑलरेडी आपको जो है वो बता भी चुके हैं। इसे पहले जो न्यूज़ आई थी यूपी टेट से रिलेटेड उसमें, और आवेदन जो है वो अगस्त में लिए जा सकते हैं, ऐसी संभावना जो है वो व्यक्त की गई है। इसके अलावा सूत्रों के अनुसार इस बार परीक्षा में सख्ती बढ़ाई जाएगी। अब तक परीक्षा केंद्र में कक्ष निरीक्षकों या केंद्र व्यवस्थापक के स्मार्टफोन लेकर जाने पर रोक नहीं थी, लेकिन इस बार शिक्षकों को भी स्मार्टफोन ले जाने की अनुमति नहीं मिलेगी। ओएमआर सीट की सुरक्षा बढ़ाने के लिए इस पर बार कोड लगाने पर भी विचार चल रहा है, ताकि किसी प्रकार की हेर फेर की गुंजाइश जो है वो ना रह जाए। तो कितनी जो है वो नकल पर रोक लग पाती है ये तो आने वाला समय ही जो है वो बताएगा। और उसके अलावा जो आवेदन की संभावित तिथि बताई गई, इसके आधार पर आप अपनी जो तैयारी है वो जो है कर सकते हैं। तो आज की न्यूज़ में इतना ही। अगर हमारा प्रयास आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching.